अब Scalping क्या होता है बेसिकली, और दूसरा एक प्राणी है जिसको कहते हैं Price Action. ठीक है, राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, अगर होती तो हम कलेक्टर बन गए होते। ठीक है, तो don't mind. <laughs> तो एक प्राणी है Scalping, एक प्राणी है Price Action. अब Scalping करने के लिए किस टाइप का Price Action जानना है, किस टाइप का Price Action होना चाहिए। थोड़ा म्यूज़िक बंद कर देते हैं, तानपुरा थोड़ा डिप्रेस कर रहा है। तो Scalping करने के लिए किस तरीके का Price Action होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है जानना कि हम दो चीज़ें पे फोकस करेंगे। पहला है Scalping करने में Price Action पे हम बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे, हम Scalping रिलेटेड Price Action देखेंगे। तो पहली चीज़ है टाइम फ्रेम, कौन से टाइम फ्रेम में काम करना है, और दूसरा है कितने टाइम तक रुकना है और कितने पॉइंट पकड़ना है। ठीक है, ये तीन चीज़ें हमें ध्यान देनी है कि कितने टाइम फ्रेम पे काम करना है, कितने टाइम तक रुकना है और कितने पॉइंट्स या पैसे पकड़ने हैं। Scalping के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं। सभी लोग ध्यान दें यहाँ पे जो भी लोग हैं और जो भी लोग ज्वाइन किए हुए हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट में जो आ, वो भी लूँगा मैं आ, आपके सवाल, लेकिन उससे पहले लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें ताकि आप कमेंट कर पाएँ। ठीक है, तो हम यहाँ बात कर रहे हैं कि Scalping में किस टाइप का Price Action देखना है और Price Action अलग से क्या चीज़ है। तो Scalping में इंपॉर्टेंट चीज़ होती है पहली टाइम फ्रेम, दूसरा होता है कितने टाइम तक होल्ड करना है और कितने पॉइंट्स पकड़ना है। ठीक है, ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं सबसे पहले। अब इसके बाद हम वापस से सीधे आ जाएंगे कि हमें सिर्फ फोकस करना है Scalping पे। तो Scalping क्या है? कोई भी प्राइस है हंड्रेड पे चल रहा है, वो प्राइस या फिर हंड्रेड फाइव की तरफ जाएगा, ऑप्शन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, ऑप्शन स्पेसिफिक कर रहा हूँ, आप इसको स्टॉक स्पेसिफिक भी बात कर सकते हो, लेकिन स्टॉक में इतना मूवमेंट होता नहीं है। तो या फिर वो नाइन्टी फाइव जाएगा। ठीक है, कोई भी हंड्रेड की चीज़ है वो हंड्रेड फाइव की तरफ जाएगी या नाइन्टी फाइव की तरफ जाएगी, मुद्दा ये है कि पहले किधर जाएगी। ठीक है, अब Price Action जो होता है ना, Price Action कैसा होता है, उसमें तीन फेज होती है। एक तो होती है ट्रेंड अप, ट्रेंड डाउन और रेंज बाउंड। ठीक है, ट्रेंड अप होगा तो हंड्रेड वन हंड्रेड फाइव जाएगा, ट्रेंड डाउन होगा तो हंड्रेड नाइन्टी फाइव आएगा, करेक्ट। रेंज बाउंड होगा तो क्या होगा, नाइन्टी एट एक सौ दो, ninety eight one hundred two, ninety eight hundred and two, ninety eight hundred and two, नाचता रहेगा, करेक्ट।
अब जब हम प्राइस को प्रेडिक्ट कर रहे हैं स्कैल्पिंग के लिए, तो इंपॉर्टेंट ये है कि हमें श्योरिटी ज़्यादा होनी चाहिए कि किधर जाने वाला है। Surety, it's about accuracy game, ये एक्यूरेसी गेम है। Scalping is never a game of luck, chance. तो जो लोग बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं ना, सर स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए, मैं तो ये रखता हूँ, वो एक्यूरेसी पे फोकस कम करते हैं। बोलते हैं गया तो गया, नहीं तो स्टॉप लॉस लगा। यार अगर तुम फाइव फाइव परसेंट के बीस बार स्टॉप लॉस लगाओगे तो कैपिटल साफ हो जाएगा। तो प्रोबेबिलिटी के गेम पे नहीं, हम एक्यूरेसी के गेम पे ज़्यादा जाना चाहेंगे कि हमारी एक्यूरेसी अच्छी हो, ठीक है। तो ये ये पॉइंट क्लियर है कि ये हो गया रेंज, लेकिन ये रेंज के बाद क्या जा सकता है हंड्रेड एंड फाइव या हंड्रेड एंड टेन, ये हमें पकड़ना है, या रेंज के बाद जा सकता है ये नाइन्टी। अब कोई बोलेगा यार हंड्रेड का नाइन्टी जाएगा तो मैं प्रॉफिट थोड़ी कमाऊंगा, मैं क्यों प्रेडिक्ट करूं? मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ हंड्रेड का नाइन्टी जाएगा तो भी आप पैसे कमा सकते हो ऑप्शन सेलिंग से, अगर आप ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हो तो। आप प्रेडिक्ट जब करोगे तो आपको उस ऑप्शन का प्राइस या जो जिस चीज़ का भी प्राइस प्रेडिक्ट कर रहे हो ना, तो आपको करना ज़रूरी है नीचे भी ऊपर भी, अपसाइड भी डाउन साइड भी। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मैं कहता हूँ कि इसको प्रेडिक्ट किया जा सकता है कि ये किधर जाने वाला है, ठीक है, वो आ गया Price Action. तो ये स्कैल्पिंग समझ में आ गई। स्कैल्पिंग करने के लिए हमें क्या करना है, हंड्रेड को हंड्रेड एंड फाइव पकड़ना है या हंड्रेड को नाइन्टी फाइव पकड़ना है, और दोनों सिनेरियो में हमें छोटा प्रॉफिट पकड़ना है। छोटा प्रॉफिट पकड़ना है, कितना प्रॉफिट पकड़ना है टारगेट में एक बार बता दूंगा अप्रॉक्सीमेट कितना होना चाहिए और उसमें स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं Price Action की कि हम कैसे प्रिडिक्ट करें कि हम गलत कम हो। Price Action में देखिए हमेशा याद रखिएगा दो चीज़ें होती हैं। जब तक ये रेंज में चल रहा है ना, हम कह देते हैं यार मार्केट रेंज में है, लेकिन हमेशा याद रखो रेंज में रहते हुए मार्केट फिर भी एक पैटर्न बना रहा होता है। कैसा पैटर्न बनेगा, कैंडल के साइज कैसे हैं, एक ये कैंडल है, ठीक है, एक ये कैंडल है, दोनों के साइज बराबर हैं लेकिन इसमें लोअर विक है। एक ये कैंडल है, इसमें अपर विक है, ठीक है। अब ये कैंडल का कलर अगर मैं लाल कर दूं तो रेड कैंडल हो गया बियरिश, अगर मैं ग्रीन कर दूं तो बुलिश, अगर मैं इसका रेड कर दूं तो आप बोलोगे हैमर है लेकिन रेड है, अगर मैं इसको ग्रीन कर दूं तो आप बोलोगे इन्वर्स हैमर है लेकिन ये तो ग्रीन है। अगर मैं इसको ग्रीन कर दूं, ठीक है, ग्रीन तो नहीं है अपने पास, इसको मैंने ब्लू कर दिया, इसको मैंने रेड कर दिया और इसको मैंने पूरा रेड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये कैंडल है ये हो गया बियरिश कैंडल, ये है बुलिश, ये भी है बियरिश। तो नॉर्मली जो हमें कैंडल कंफर्मेशन देते हैं, जो कंफर्मेशन देने वाला कैंडल होता है, उसमें विक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमेशा याद रखो। अगर विक बनाया, विक मतलब क्या कहते हैं, शेडो कहते हैं, और विक बना के ऐसी बॉडी बनाया, ठीक है, गिर रहा है गिर रहा है गिर रहा है, और यहाँ पे एक ऐसा कैंडल बना दिया, लंबा सा विक है, और इसका कलर कौन सा है, ग्रीन है। अभी ग्रीन अपने पास नहीं है तो अपन को ब्लू को ग्रीन मान रहे हैं अपन, ठीक है। तो अगर ये ब्लू है तो यहाँ से आपके chances of going up high है, ठीक है। लेकिन उसके बाद अगला कैंडल जो होगा इसके हाई के ऊपर जाके क्लोज दे दे, ठीक है। और ये सारा खेल कहाँ पे कर रहे हैं अपन, पंद्रह मिनट में, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे सारा खेल अपन कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अपन को स्कैल्पिंग करनी है, भूलना नहीं, अपन एनालिसिस नहीं सीख रहे हैं, अपन स्कैल्पिंग के लिए एनालिसिस सीख रहे हैं। तो जब अपन ने यहाँ पे ये किया तो यहाँ पे अगला कैंडल बना, तो आपको जैसे ये हाई ब्रेक करेगा ना इसका, इस कैंडल का, आपको यहाँ पे एंट्री ले लेनी है। आपका स्टॉप लॉस जो है नॉर्मली तो लोग यहाँ का रखते हैं, लेकिन मेरा कहना है कि स्टॉप लॉस आप मिड पॉइंट पे भी रख सकते हो, इसके जो विक है इसके मिड पॉइंट पे रख सकते हो, कितनी भी बड़ी विक हो, लेकिन सेफ स्टॉप लॉस ये है। लेकिन सिस्टम में स्टॉप लॉस दोनों केसेस में नहीं लगाना है, ठीक है। आप बोलोगे आप स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे तो कैसे, अरे मौका देता है मार्केट, आपको फ्रीज नहीं हो जाना है, आपको प्रैक्टिकल रहना है कि भाई यहाँ पे वापस से आ सकता है, लेकिन जब तक इसके नीचे नहीं जाएगा ना मैं तब तक निकलूंगा नहीं, क्योंकि वापस से ब्लफ करने के लिए एक फिर से लोअर विक बना सकता है, याद रखना। अभी जब सुबह टॉप बना रहा था मार्केट तो क्या किया उसने, पहला कैंडल ऐसा बनाया, दूसरा कैंडल ऐसा बनाया, ठीक है, बनाया कि नहीं बनाया? बैंक निफ्टी में पंद्रह मिनट के कैंडल देखो, पहला कैंडल बनाया इनडिसाइसिव, बड़े बड़े लेग, और दूसरा कैंडल बनाया इनवर्स, ठीक है ना। तो ये कंफर्मेशन था, इसको लाल भी कर सकते हो तो ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। तो ये क्या था, ये कैंडल था इनडिसाइसिव, ये कैंडल था कंफर्मेशन, और इसके नीचे आते ही सेल, मतलब सेल मतलब कि पुट बाय ट्रिगर हो जाता है, ठीक है। स्टॉप लॉस ये ऊपर वाली लाइन के थोड़ी सी और ऊपर, थोड़ी सी ऊपर, कितना ऊपर, सपोज बैंक निफ्टी में बात करें तो 10 से 15 पॉइंट, 10 टू 15 पॉइंट्स, 20 पॉइंट्स, क्योंकि ऑलरेडी अपन ये स्टॉप लॉस ले रहे हैं ना सेफ्टी, उसके ऊपर और ले लेंगे 15 पॉइंट, ठीक है। तो ये आपका हो गया स्टॉप लॉस। अब कोई, कोई बोले कि कितना स्टॉप लॉस होना चाहिए, you can not define in terms of points. Target कितना होना चाहिए, वो कित-, कितना होना चाहिए वो अपन ने ट्रेंड लाइन में वहाँ पे दिखाया था। तो आपका टारगेट वो जो है जब हम रियल कैंडल में जाएंगे तो वहाँ पे आपको दिख जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे इसको ले रहे हो 50 पॉइंट्स तो आपका टारगेट यहाँ पे 100 पॉइंट आपको मिल जाएगा, घबराओ नहीं, मिल जाएगा। 15 मिनट में स्कैल्पिंग करने में मिल जाएगा। लेकिन हम 100 के लिए वेट नहीं करेंगे, हम 50 से 70 पे निकल जाएंगे क्योंकि हम स्कैल्पिंग कर रहे हैं। पूरा माइंडसेट है, भूलना मत कि आप स्कैल्पिंग करने आए हो। ये मत बन जाना पोजिशनल ट्रेडर, अरे मैं तो ये मैं तो वो, नहीं, आप स्कैल्पिंग कर रहे हो, ठीक है। तो ये क्लियर है पॉइंट। इसी बात पे लाइक हो जाए, जितने भी लोग हैं लाइक दबा दो, जितने भी लोग हैं समझ में आया तो अपने, अ, मैसेज भी कर देना कि क्या-क्या सवाल हैं अपन दोबारा से, ठीक है। इसको पहले रुक जाओ, देखो साला ऐड भी पोतने नहीं दे रहा है। चलो ठीक है। So now the next thing is, जो अगली चीज़ है वो ये है कि हमने यहाँ पे डिसाइड कर लिया कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कैंडल स्टिक को पहचाना जा सकता है, Price Action को पकड़ा जा सकता है। अब, अब हम Price Action को पकड़ते हैं। कैसे पकड़ते हैं? जब भी मार्केट रेंज में है तो आप देखोगे एक चीज़ कि जब ये ऊपर जा रहा है ऐसा कर रहा था, ठीक है। तो आप एक चीज़ यहाँ इंपॉर्टेंट देखो, पहले हमने ये रेंज का बना लिया, ठीक है, दो पॉइंट मिले अपने को, रेंज मिल गई, हाई लो। उसके बाद अपन ऊपर भी नहीं जा रहे, नीचे भी नहीं जा रहे, ऊपर भी जा रहे, नीचे भी नहीं जा रहे, ऊपर भी नहीं जा रहे, नीचे भी नहीं जा रहे। यहाँ पे अपन ने ब्रेक कर दिया, लेकिन यहाँ पे आप देखो बारीकी से हम नीचे एक बार भी नहीं आए। तो जब तक ये आपको ये परेशान कर रहा है आपको और कुछ नहीं, आपको कुछ नहीं करना है, वेट करो, कर परेशान तो मैं तो वेट करूंगा, मैं नहीं एंट्री लूंगा, ठीक है, मैं एंट्री नहीं लूंगा। लेकिन इसको ब्रेक करेगा और फिर वापस से टेस्ट करेगा और फिर ब्रेक करेगा, ये कंफर्मेशन आ गया। अब ये प्राइस मूवमेंट 5 मिनट टाइम फ्रेम पे भी आप देख सकते हो, देख सकते हो, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि ये जो, ये जो खेल चल रहा है ना, ये, ये वाला, ये 5 मिनट में ही आपको असली समझ में आएगा, ठीक है। 15 मिनट पे नज़र जमाने के पहले 5 मिनट में एक्सपीरियंस ले लेना है और फिर 15 मिनट्स में खेल खेलना है, क्योंकि 15 मिनट्स में आपको बारीकी नहीं दिखती कभी भी कैंडल की कि छोटे टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है। कई लोग 3 मिनट भी लगाते हैं तो ये खेल समझने के लिए, लेकिन मुद्दा क्या मैं बता रहा हूँ आपको कि ये हाई टूटा और उसके बाद हम ऊपर गए, फिर आए वापस से टेस्ट करने और फिर तोड़ दिया। तो ये है आपका एंट्री पॉइंट और आपका फिर जो भी ब्रेकआउट है आपका एग्जिट अपने टारगेट के हिसाब से, जो भी बैंक निफ्टी में 50 टू 75 पॉइंट्स टारगेट। कई लोग बोलेंगे कितना होना चाहिए, ये बहुत बड़ा सवाल है, स्कैल्पिंग का टारगेट कितना होना चाहिए। तो बैंक निफ्टी में 50 टू 50 टू 75 पॉइंट्स हम पकड़ सकते हैं। स्टॉप लॉस 25 टू 50 पॉइंट्स का रख सकते हैं, ठीक है। और ये ये मैनुअल रहेगा, इसको वॉच करके रखना पड़ेगा। और निफ्टी में निफ्टी में हमारा जो टारगेट होगा वो करीब 50 पॉइंट का होगा और जो स्टॉप लॉस होगा 25 पॉइंट का होगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे याद रखना, ओके। तो ये चीज़ हो गई इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको कि Price Action कैसे पकड़ना है। लेकिन Price Action का हम लाइव में भी जाके देखेंगे, क्योंकि लाइव में अभी दो दिन में हमने जो पकड़ा है बहुत बढ़िया तरीके से, तो उसको दोबारा से रिविजिट करना है। लेकिन एक और पैटर्न हो सकता है, कैसा? मेजर टाइम फ्रेम। आपने बोला डेली टाइम फ्रेम पे मैंने देखा मार्केट ऐसा जा रहा था, ऐसा लाइन में अगर आप देखोगे तो ऐसा दिखेगा, ठीक है। उसमें आपको कई कैंडल दिखेंगे, किसी में लोअर विक है, कोई कैंडल छोटा सा है लोअर विक है, कोई कैंडल इनडिसाइसिव है, ठीक है, फिर कोई कैंडल सॉलिड है, लोअर विक है। तो जब कैंडल में बार बार लोअर विक बन रहे हैं, इनडिसाइसिव बन रहे हैं, तो ये एक बुलिश पैटर्न है, ठीक है। इसका मतलब है बाय द डिप हमको अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की कोशिश करनी है। इसका मतलब है हम सीई पे फोकस करेंगे ज़्यादा, ठीक है। स्कैल्पिंग के लिए सीई पे फोकस करेंगे। हमेशा याद रखो कि जब मेजर ट्रेंड आपका, जो भी मेजर ट्रेंड है, उस मेजर ट्रेंड में आपको हमेशा उस ट्रेंड की डायरेक्शन में ही इजी पॉइंट्स मिलेंगे। इजी पैसा बनाना कहते हैं, मुश्किल भी होता है, इजी भी होता है। इजी तब होता है जब आपका ट्रेंड क्लियर है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये आपको इंपॉर्टेंट है समझना यहाँ पे कि आपका जो एक अपसाइड है उसको अगर यहाँ पे मार्केट रिस्पेक्ट कर रहा है लगातार, तो हम बाय द डिप करेंगे, और बाय द डिप करेंगे तो हम सी को बाय करने की कोशिश करेंगे। ये पहली चीज़ हो गई, ठीक है। अब हम इसी तरीके से सेल द बाउंस है। अगर आपका मार्केट बार बार, जैसे ये है, मान लो हम यहाँ पे ऊपर आए आए आए, अब बहुत दिन से क्या हो रहा है ना, जब भी एक कैंडल बनता है उसमें अपर विक बन जाता है, एक छोटा सा कैंडल बना उसमें भी अपर विक बनता है, इनडिसाइसिव बनता है तो उसमें भी अपर विक बनता है। तो ये क्या दिखा रहा है कि हम टॉपिश हो रहे हैं, मार्केट टॉपिश है, तो यहाँ पे क्या करना है, सेल द बाउंस. ये हमने किस में देखा, डेली टाइम फ्रेम पे देखा, ठीक है। मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस समझा रहा हूँ तुमको। तो डेली टाइम फ्रेम पे हमने बिहेवियर देख लिया, मार्केट उठ उठ के गिर रहा है, तीन दिन से हो रहा है, चार दिन से हो रहा है, सेल द बाउंस है। अब सेल द बाउंस जो मार्केट है ना, सेल द बाउंस है या बाय द डिप है, वो पकड़ने के बाद अगला जो टारगेट होगा वो अपना होगा कि छोटे टाइम फ्रेम पे या कोई भी टाइम फ्रेम पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। तो अब हम जाते हैं लाइव मार्केट में। क्यों लाइव मार्केट में जाते हैं?
हाय दोस्तों, I hope आप हमारे यूट्यूब चैनल पे इस फ्री एजुकेशनल वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे। बहुत कुछ आपको सीखने को मिल रहा होगा। ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ ये कहना चाहता हूँ कि Stock market में सक्सेसफुल होने के लिए बहुत कुछ कीमत चुकानी पड़ती है। आपका पैसे का लॉस होता है, आपका समय जाता है और बहुत सारे लोग फ्री एजुकेशनल कंटेंट के चक्कर में, क्योंकि जो सोशल मीडिया में कंटेंट है वो बहुत सीक्वेंस में और एक सिस्टमेटिक वे में नहीं होता है। तो हमारे पास S T L super trader program है जहाँ पे आपको 35 आवर्स से ज़्यादा का कंटेंट मिलता है, रिकॉर्डेड कोर्स मिलता है, जो आपको टेक्निकल एनालिसिस ज़ीरो से लेके एडवांस सिखाता है। वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, price action, technical indicators, scalping, ये सब चीज़ें मिलेंगी। उसके साथ ही वहाँ पे आपको एक फ्री गाइडेंस ग्रुप मिलता है जहाँ पे हर सुबह मार्केट के पहले हम बता देते हैं कि क्या लग रहा है मार्केट का सेटअप, ग्लोबल क्या पिक्चर दिख रही है, ये सारी चीज़ें जो कि लगातार आप जब सीखते रहते हैं तो आपको हेल्प करता है। तीसरी चीज़ है, यहाँ पे आपको लाइव साइकोलॉजी माइंडसेट का सेशन मिलता है जो कि मैं कहीं भी लाइव नहीं करता हूँ। चौथी चीज़ है, यहाँ पे आपको हर वीक एक वीकली एनालिसिस वीडियो मिलता है कि मार्केट किस तरीके से अगले वीक परफॉर्म कर सकता है, क्या सेक्टर परफॉर्म कर रहे हैं, क्या सेक्टर अंडर परफॉर्म कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ समझने को मिलती हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको थ्री मंथ, सिक्स मंथ और ट्वेल्व मंथ के टेन्योर पे मिलती है। तो आपको जितने लंबे समय तक हमारे साथ काम करना है आप उतने लंबे टेन्योर का ले सकते हो। आगे चल के आप रिन्यू भी कर सकते हो अगर आपका कोर्स आप कंप्लीट नहीं कर पाते हो या आप रिवाइज करना चाहते हो या फिर आप लगातार हमारी इस मेंटरशिप प्रोग्राम में, इस गाइडेंस प्रोग्राम में बने रहना चाहते हो तो आप रिन्यू भी कर सकते हो। तो वीडियो के पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप चेकआउट ज़रूर करिएगा क्योंकि समय बहुत कीमती है, गलतियों की कीमत बहुत ज़्यादा है Stock market में, और समय पे अगर आप सीख जाएंगे तो आप कोर्स की कीमत शायद देखेंगे अभी जाके, लेकिन उससे ज़्यादा लॉस तो आप सिर्फ हिट एंड ट्रायल में कर लेते हैं और कर चुके होंगे, मोस्ट प्रॉब्ली हर हफ्ते करते होंगे। तो ये सारी चीज़ों को एलिमिनेट करने का सही समय यही है। तो चेकआउट ज़रूर करिएगा, वीडियो के पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, ज़रूर चेकआउट करिएगा हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करने के लिए। आइए चलते हैं, कंटिन्यू करते हैं इस फ्री एजुकेशनल वीडियो को।
क्योंकि लाइव मार्केट में हमको वो चीज़ें दिख रही हैं जिसकी बात अभी हम कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये टॉप बना, यहाँ से हम ऊपर गए, वापस आए, यहाँ पे इस एरिया पे सपोर्ट बन रहा है, एक रेजिस्टेंस यहाँ बना, यहाँ बना, यहाँ बना, यहाँ बना, ये रेजिस्टेंस बन रहा है, ये सपोर्ट बन रहा है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे जो खेल हुआ उसको देखते हुए हमको ये समझ में आया कि यहाँ पे इस तरीके का प्राइस बिहेवियर बन रहा है। अब क्या करें, तो ये हो चुका है, ये आगे का नहीं हुआ है। तो ये जब हो चुका था तो इसको हमने एनालिसिस किया, हमको बस इतना पता है, ठीक है। आप ये मान लो कि हमको इसके आगे का पता नहीं है, इसके आगे हमको नहीं पता क्या हुआ, हमको बस इतने पॉइंट्स मिल गए हैं। और इतने पॉइंट्स मिलने के बाद हम यहाँ पे मार्क कर लिए कुछ पॉइंट्स, ये पॉइंट्स आ गए अपने, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट होगा, तो ये सपोर्ट की लाइन बन गई, ये रेजिस्टेंस की लाइन बन गई। अब अगर मार्केट ये जो है एरिया यहाँ से उठा तो वापस यहाँ तक जाएगा, और अगर गिरा तो कहाँ तक जाएगा, जहाँ से उठा था। तो वापस से क्या हुआ, अब हम थोड़ा इसको जूम आउट करें, अगर जूम आउट करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, रुको वन सेकेंड। तो ये लाइन टूट चुकी है, सॉरी यार क्या है ये, सरक गया, ठीक है। तो ये लाइन, ये लाइन जो है ट्रेंड लाइन आपकी टूट चुकी है, जो दो से तीन बार, एक बार दो बार हमने दो पॉइंट मिलाए, ट्रेंड लाइन बन गई, एक्सटेंड किया, तीसरी लाइन मिल गई, और तीसरी लाइन मिली तो उसको हमने लंबा खींच दिया, ठीक है। यहाँ पे हमको एक पॉइंट मिला, दो पॉइंट मिला, वापस से एक यहाँ पॉइंट मिला, तो तीन पॉइंट मिल गया, हमने इसको एक्सटेंड कर दिया। तो ये जो पॉइंट मिला ना आपको, इसको आप ट्रेड कर सकते थे। आपको ये दो पॉइंट मिले, आपने एक्सटेंड किया, तीसरा पॉइंट मिला, यहाँ पे बाय कर सकते थे। तो मेरा ये कहना है कि जब भी हम ट्रेड करते हैं, ठीक है, हम जब ट्रेड करते हैं तो हमें पॉइंट्स, दो ट्रेंड लाइन पॉइंट्स मिल जाएं, उसके बाद तीसरा पॉइंट हमारा ट्रेडेबल था, यहाँ पे बाय बनता था, और तीसरे पॉइंट के बाद क्योंकि यहाँ पे हमको दो पॉइंट मिल चुके थे, हम इसको एक्सटेंड करते, तीसरा पॉइंट मिला, इसको सेल कर सकते थे। लेकिन चलो इसको अगर मिस भी कर दिया है तो दोबारा से हम यहाँ पे आएंगे तो सेल करेंगे, तो ये सेल पॉइंट था, ठीक है। ट्रेंड लाइन में Price Action बिहेवियर देख लिया हमने, यहाँ तक हमको ये पॉइंट मिल गए। उसके बाद, ठीक है, उसके बाद भी आपको लगातार मैं अभी दिखा रहा हूँ, अब जैसे जैसे दिन आगे बढ़ रहा है हमें नए नए पॉइंट्स मिलेंगे, नए नए बाउंसेज आएंगे, डिप आएगा, सारी चीज़ें होंगी। Bank Nifty by the way red में है, 650 पहुंच चुका है, हमारा टारगेट था 620, आई थिंक पहुंचा नहीं पहुंचा मुझे याद नहीं है, but let's focus on course, फिर उसके बाद अपन आते हैं। अब ये लाइन को एक्सटेंड करने के बाद हमें यहाँ तक पॉइंट मिल गए। अब हम इसको जब तोड़ेंगे, हमने इसको तोड़ा, कभी ना कभी तोड़ेंगे, कभी ना कभी हम इसके ऊपर निकल जाएंगे या हम इसके नीचे आ जाएंगे। तो जब भी हम इसको तोड़ेंगे, रुको इसको फुल स्क्रीन कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये लाइन, अरे यार, ये लाइन जब टूटी, ठीक है, सॉरी ये लाइन नहीं टूटी, आगे खिसकाना पड़ेगा। और यही है ड्राइंग टूल्स में ना ये लफड़ा होता है, ठीक है। तो आई होप अभी ये क्लियर है, लेकिन इस बार इसको थोड़ा सा साफ कर देते हैं, है ना, ताकि थोड़ा दोबारा से क्लटर ना हो। ये पॉइंट मिल गया, ये पॉइंट मिल गया, ये पॉइंट मिल गया, ये पॉइंट मिल गया, ये दो पॉइंट मिले, इनको हमने एक्सटेंड कर दिया, इसको दो को एक्सटेंड कर दिया, ये लाइन मिल गई। इस लाइन में इस एरिया पे बाय है, इस एरिया पे सेल है। जब भी इस लाइन के पास जाएगा हम सेल करेंगे, जब भी इस लाइन के पास आएगा हम बाय करेंगे। इस लाइन के पास आया, हमने यहाँ बाय किया। आप देख सकते हो जो कैंडल बना है ये, ये मॉर्निंग में बना है, गैप डाउन सीधे बाय, ठीक है। फिर उसके बाद गिव अप किया, और जब गिव अप किया तो इस जोन, ये जो रिसेंट के सपोर्ट थे, रिसेंट के सपोर्ट ये थे इसके, रिसेंट के सपोर्ट ये थे, और ये सपोर्ट टूटते ही यहाँ पे आप फिर से सेल इनिशिएट कर सकते थे। लेकिन सेल करने के बाद वापस से आई लाइन टेस्ट करने, जैसा मैंने कहा था ना कि जब भी कोई ट्रेंड लाइन है आप इसको तोड़ोगे, वापस से ऊपर जाके टेस्ट करके वापस से ऊपर जाओगे, तो रीटेस्ट होता है, कई बार होता है, कई बार नहीं भी होता है। ऐसा नहीं कि होगा ही होगा, लेकिन होगा तो एक्सेप्ट इट. तो दोबारा दोबारा यहाँ पे जो चीज़ हुई है वो यही हुई है, ये जो एरिया है यहाँ पे वही चीज़ हुई है कि हम रिटेस्ट कर रहे हैं, और रिटेस्ट करने के बाद रिटेस्ट करने के बाद हमने यहाँ से फिर से फेलियर दिखाया। तो ये रिटेस्ट हुआ, रिटेस्ट के बाद अगर हम इसको नहीं निकाल पाते for one candle, two candle, three candle, तो जो टॉप वाली कैंडल है ना, जो सबसे ऊपर बनी हुई है, उस कैंडल के लो पे आते ही हम शॉर्ट कर सकते हैं, उस कैंडल के आते ही हम शॉर्ट कर सकते हैं। तो ये आपकी लाइन है, ये जो ये जो कैंडल है टॉप में, अब इस कैंडल को मैं मैंने क्या बोला था, इनवर्स हैमर, अपर विक, ये याद रखना मैंने बोला था, ठीक है। तो आप थोड़ा इसको जब डिटेल में जाओगे और कैंडल्स को देखोगे जो टॉप बनाती है ना, ये देखो ये वाली कैंडल थी जो मैंने कहा, ये देखो क्या है, इसमें अपर विक है, इसमें अपर विक है, और ये रेड है, हैंगिंग मैन है, लटकी हुई है, और इसके नीचे ये जो ऊपर वाला कैंडल था ना, सबसे ऊपर वाला, इसके लो के नीचे शॉर्ट बनता है, लेकिन इसको घूम जाने दो, इसको घूम जाने दो, जैसे कहते हैं ना ये ऊपर ट्रेंड है, इसको घूम जाने दो, और ये जो एरिया होगा ना, इस एरिया के नीचे शॉर्ट है। लोग क्या करते हैं ना, सर टॉप बन गया, लेकिन इस एरिया पे समय बिता सकता है मार्केट। कई लोग बोलते हैं ना ओवरबॉट है, गिर क्यों नहीं रहा है। Market can spend lot of time in overbought zone and oversold zone, ठीक है। तो वो ट्रेंड मुड़ने के बाद हम यहाँ पे शॉर्ट करते हैं, और यहाँ पे जब शॉर्ट करते हैं तो जो ये अपर अपर कैंडल है इसके थोड़ी ऊपर स्टॉप लॉस होता है, और आपका टारगेट नीचे का कितना मिल रहा है देख लो यहाँ पे, अप्रॉक्सीमेटली अगर हम देखें तो एक सेकेंड यार, अगर हम अप्रॉक्सीमेटली देखें तो 45,000 से आपको 44,800, 200 पॉइंट का फॉल यहाँ पे हुआ। तो अगर आप छोटा स्कैल्प भी लेते हो तो इस कैंडल के नीचे 972 ऑलमोस्ट 50-80 पॉइंट्स, लेकिन थोड़ा और वेट करते हो तो आपको मिलता है 892, तो आपको करीब करीब 150 पॉइंट का यहाँ पे डिप मिलता है, which is a good good move. लेकिन उस मूव में क्या आपको 5% दे देगा आपका प्रीमियम, क्या आपको 10% दे देगा प्रीमियम? एब्सोल्युटली यस। तो कैंडल स्टिक का Price Action प्लस आपकी एक्सपेक्टेशन प्लस आपकी एंट्री, ये तीन चीज़ें डिसाइड करती हैं कि आप स्कैल्पिंग कर रहे हो और आप scalper हो, स्कैल्पिंग माइंडसेट से आए हो या नहीं आए हो, ठीक है। उसके बाद आप जहाँ भी देखो, जहाँ भी देखोगे, और एक तो कैंडल हो गया आपका जिसमें अपर विक बने, ठीक है, थिन बॉडी बन जाए, इनडिसाइसिव, और फिर एक रेड कैंडल बन जाए, तो ये हो गया रिवर्सल, ठीक है। बॉटम पे क्या होगा, बॉटम पे आपका हैमर बन जाए, जितनी लंबी उसकी पूंछ उतना स्ट्रांग उसका फोर्स रहेगा, लेकिन वो कंफर्मेशन आएगा अगले कैंडल पे जो इसके ऊपर हिम्मत कर जाए जाने की। जैसे ही इसके हाई को पार करे और उसके अगला कैंडल, मान लो ये थोड़ा सा पार किया तो फिर वेट करो अगले कैंडल का। अगला कैंडल जैसे ही यहाँ से शुरू हुआ, लोअर विक बनाया और बढ़ने लगा ना, तो फिर ये कंफर्मेशन है, यहाँ पे तुरंत एंट्री लेनी है, ठीक है। तो दिस इज हाउ एग्जैक्टली किस तरीके से आप यहाँ पे समझ सकते हो कि एंट्री कब लेनी है। और एंट्री जब ले रहे हो तो स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा, स्टॉप लॉस आपका ये जो ये जो है ना, इसके हाफ पे रख सकते हो। कई लोग इसके लो पे रखते हैं, बहुत सेफ रखना चाहते हैं जो लो के नीचे, लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ कि अगर आप वॉच कर रहे हो तो लो पे वॉच कर सकते हो, लेकिन हाफ पे भी रख सकते हो, इट्स अप टू यू। लेकिन ये जो पूरा Price Action है ना, ये पूरा Price Action जो हो रहा है, ये ऐसा ना हो कि टोटल इसका साइज़, इस Price Action का साइज़ ही हंड्रेड पॉइंट है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि ये सारा खेल ही हंड्रेड पॉइंट का है तो फिर आपका ये सिर्फ थर्टी पॉइंट नीचे स्टॉप लॉस नहीं, आपका स्टॉप लॉस फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट नीचे तो होना ही चाहिए, ठीक है, <coughs> क्योंकि आपका टारगेट सेवेंटी फाइव पॉइंट्स का है। तो ये हो गया आपका स्कैल्पिंग का। तो आई होप ये पॉइंट क्लियर है, ठीक है। जो मैंने शुरुआत से किया Price Action फॉर स्कैल्पिंग वो समझो, फिर मैंने जो लाइव मार्केट में समझाया वो समझो। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद आपको और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, और ट्रेंड लाइन के रेजिस्टेंस पे आपको कंफर्मेशन कैंडल मिलने के बाद पंद्रह मिनट के शॉर्ट या लॉन्ग करना पड़ेगा। ये मैंने बता दिया है। डॉट को कनेक्ट करना आपकी जिम्मेदारी है और आपका थोड़ा मेहनत है। अब जो ये है इसको अभी थोड़ा सा पैकेजिंग करके हज़ार रुपये का कोर्स बना के बेच दूंगा तो हज़ारों लोग खरीद लेंगे, लेकिन फ्री में है ना, इसलिए समझ में नहीं आएगा।